दुनिया का सबसे लंबा इलेक्ट्रिक वहिकल हाईवे अब भारत में बनने जा रहा है और यहाँ इसी साल 2022 की अंज तक पूरा कर लिया जाएगा भारत के पूरी तरहां से कारबन प्री मोबिलिटी बनने के रहा में यहाँ एक बहुत ही महत्य पूर्ण उपलब्दी है इस प्रोजेक्ट का नाम पूर प्रधानमंत्री अटल बिहरी वाजपई जी के नाम पर रखा गया है इसका नाम अटल हरित विद्योत राजश्ट्रिय महामार्ग यानि की AHBRM है हाला कि यह गोशड़ा पिछले साल प्रधानमंत्री मोदी के नवंबर में नॉयड़ा के जेवर एरपोर्ट के उद्गाटन मौके पर हुनी थी लेकिन धीमी गती से काम होने के कारण इसको टाल दिया गया था लेकिन अब सरकार ने निड़ने ले लिया है कि इस काम को इसी साल 2022 में पूरा करना है यमुना एक्स्प्रेस वे और डैली जैपूर हाइवे को दो 2022 की अंत तक पूरी तरहां से इलेक्ट्रिक विहिकल्स के चलने लायक बना दिया जाएगा नैशनल हाइवेस फर इलेक्ट्रिक विहिकल्स के प्रोजेक्ट डैरेक्टर के अनुसार इन हाइवेस पर अभी 100 इलेक्ट्रिक गाडियों और 25 इलेक्ट्रिक बसों को दोड़ाया जाएगा यह गाडियां ड्राइवर के साथ किराय पर ली जा सकती हैं इन हाइवेज पर कुल 12 चार्जिंग स्टेशन्स होंगे जिसमें की दो पूर्ण तह सोलर पौवर्ड होंगे यह हाइवेज यानि की AHVRM दुनिया का सबसे लंबा इलेक्ट्रिक वहिकल्स हाइवे होने जा रहा है अभी विश्व का सबसे लंबा हाइवे जर्मनी के बर्लिन में मौझूद है जिसकी कुल लंबाई 109 किलो मीटर है जबकि भारत के AHVRM की कुल लंबाई 500 किलो मीटर की होगी यमुना एक्स्प्रेस वे और डैली जैफूर हाइवे को पूरी तरह से इलेक्ट्रिक वहिकल्स वाले वहनों के चलने लाइक बना दिया जाएगा और यहां हर पल 24 घंटे वेक्तियों और टैक्सी इलेक्ट्रिक वहिकल्स पर कैमरे की मदद से निगरानी रखी जाएगी इन हाइवेस पर गाडियों की किसी भी तरह की इमर्जेंसी ब्रेक्डाउन के स्थिती में 45 मिनट के अंदर साहेता पहुँचाई जाएगी हाइवेस में लगने वाले चार्जिंग स्टेशन्स फायदे मन्द होंगे और इसकी कुन लागत 36 महिनों के अंदर निकाल ली जाएगी और इस तरहां से यहाँ एक बहुती प्रोफिटेबल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी प्रोजेक्ट साबित होगा इन दोनों हाइवेस पर ट्राइल रंस शुरू किया जा चुके हैं और डैली जैपूर हाइवे में पढ़ने वाले गुरू ग्राम में दो चार्जिंग स्टेशन्स ने काम करना शुरू भी कर दिया है भारत ने अपना लक्षे 2030 तक 100% कार्बन फ्री मोबिलिटी का रखा है अब आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये बताएं कि आपको क्या लगता है कि भारत इसको 2030 तक हासिल कर पाएगा अगर आपको ये बुलेटिन पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करे और हाँ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बिटन को दबाना ना भूले जिसते कि हमारी अगली नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंसकी रहे